नमस्कार। क्या आप भी लाइफ में दुख आने से घबराते हो? जीवन में कुछ कठिनाइयां आने से घबराते हो? आप कुछ वर्क कर रहे हो और उसमें मुश्किलें आई तो आप क्या करते हो? घबराते हो, दुख आने पर रोते हो? क्यों ऐसा क्यों करते हो? अगर आप जीवन में दुख आते हो तो रोते हो, आपको मुश्किल आती हो तो रोते हो, जीवन में उदास हो जाते हो, जीवन में हताश हो जाते हो, तो आपको ये कहानी देखनी होगी। आपको भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सुख और दुख तो दो जीवन के दो पहिए हैं। बिना सुख के यह संसार नहीं चल सकता और बिना दुख के यह संसार नहीं चल सकता। एक बार भगवान श्री कृष्ण से युधिष्ठिर पूछते हैं कि हे प्रभु, इस संसार में यह दुख क्यों आता है? क्या व्यक्ति जब इस संसार में जन्म लेता है तो दुख आना जरूरी है क्या? मुश्किल आनी जरूरी है? उदासी मायूसी आनी जरूरी है क्या प्रभु? भगवान श्री कृष्ण से महात्मा युधिष्ठिर प्रश्न करते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर से कहते हैं कि हे युधिष्ठिर, तुम ये पूरा संसार घूम के आओ, इस संसार में ऐसा कोई प्राणी मेरे सामने लेके आना जिसे दुख न मिला हो, जिसे मायूसी न मिली हो और जिसे उदासी न मिली हो। युधिष्ठिर पूरा संसार घूमते हैं और तरह तरह के लोगों को मिलते हैं। एक राजा से मिलते हैं। राजा को पूछते हैं कि हे राजन, आपको क्या किसी प्रकार का कोई दुख है, तकलीफ है, उदासी है, निराशा है? तो राजा युधिष्ठिर से कहता है कि हे युधिष्ठिर, मेरे पास इस संसार की ऐसी कोई चीज नहीं जो वो नहीं है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी एक छोटा सा दुख है। तो युधिष्ठिर पूछते हैं, हे राजन, आपको क्या दुख है? तो वो कहते हैं कि मेरा बेटा मेरा कहना नहीं मानता, ये मुझे दुख है। युधिष्ठिर वापस वहां से चल देते हैं। एक सुनार के पास में जाते हैं। सुनार से पूछते हैं कि क्या तुम्हें कोई जीवन में दुख है? तो सुनार कहता है कि हो है, है तो मेरे जीवन में सब कुछ है, पर मुझे ये शरीर का दुख है। युधिष्ठिर वहां से वापस निकल जाते हैं। युधिष्ठिर एक किसान के पास में जाते हैं। किसान बहुत संतोषी भाव का होता है। किसान से पूछते हैं कि हे किसान, तुम्हें किसी प्रकार का दुख है या कोई उदासी, कोई निराशा या है? किसान कहता है कि मेरे पास सब कुछ है, लेकिन समय समय पर कभी बरसात नहीं होती तो मेरी फसल सूख जाती।
ऐसा करते करते युधिष्ठिर हर इंसान से पूछते हैं कि क्या आपको कोई दुख है, उदासी है, निराशा है? युधिष्ठिर पूरा संसार घूम जाता है, लेकिन कोई भी उन्हें ऐसा नहीं मिलता जो कहता है कि मेरे जीवन में दुख नहीं है। वो भगवान श्री कृष्ण के पास में वापस आके कहते हैं, हे प्रभु, मुझे इस संसार में ऐसा कोई प्राणी नहीं मिला जो ये कह सके कि मुझे उदासी ना मिली, मुझे निराशा ना मिली और मुझे मायूसी ना मिली। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ध्यान रखना जीवन में, जब स्वयं भगवान इस धरती पर अवतार लेते हैं तो उनको भी दुख, निराशा, हताशा और सारी मिलती है, तो इंसान फिर क्या चीज है? इंसान के जीवन में दुख आना जरूरी है, हताशा आनी जरूरी है, निराशा आनी जरूरी है। उससे क्या होता है? उनसे इंसान मजबूत होता है और कुछ नया करने को सीखता है, कुछ नया कर पाता है। इंसान अगर सब कुछ अच्छा चल रहा होता है उसके जीवन में तो कुछ नया कर पाएगा वो? नो, नहीं, नेवर। जब उसके जीवन में कुछ कठिनाइयां आएगी, जब उसके जीवन में कुछ मुश्किल आएगी, तो वो सोचेगा कि इस मुश्किल से मुझे कैसे दूर निकलूं, वो कुछ नया रास्ता खोजेगा। और जो इंसान सुख, दुख, निराशा और मायूसी में सकारात्मक सोच रखकर आगे बढ़ता है ना, वो इंसान कुछ बड़ा कर जाता है। ये भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। और इसका एग्जैक्ट एग्जाम्पल मैं अभी दूंगा आपको। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई, गूगल मैप्स का आविष्कार किया था उन्होंने। कैसे किया था पता है आपको? वो एक बार अमेरिका में अपने दोस्त के यहाँ पर डिनर पार्टी में जा रहे होते, उनकी पत्नी पहले से उस दोस्त के घर पे पहुंच चुकी होती और ऑफिस का काम करके सुंदर पिचाई अकेले उस दोस्त के घर जाते तो लेकिन रास्ते में वो रास्ता भूल जाते, उनको रास्ता नहीं मिलता है। तो वो रात को 12 बजे उस फ्रेंड के घर पर पहुंचते और तब तक पार्टी खत्म हो चुकी होती। तो सुंदर पिचाई की पत्नी वहां से पहले से मौजूद होती है, वो सुंदर पिचाई को खूब डांटती और खूब भला बुरा कहती। सुंदर पिचाई वहां से बिना खाए हुए निकल जाते और अपने ऑफिस में जाते हैं रात की 12 बजे। अब देखिए उस इंसान को कितनी हताशा, कितनी निराशा और कितनी मायूसी और कितना दुख मिला सुंदर पिचाई को। लेकिन उस हताशा, निराशा, दुख में सुंदर पिचाई ने क्या किया? उस दुख को लेकर रोक के बैठ रहे, निराशा से लेकर रोक के बैठ रहे नहीं, उन्होंने उसमें सकारात्मक सोचा, उन्होंने उसमें कुछ उस परेशानी को दूर करने का सोचा। उनको लगा कि यार आज मैं ये परेशानी झेल रहा हूं, इस दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं जिनको रास्ता नहीं मिलता होगा, कौन उनको रास्ता बताए। और फिर उन्होंने गूगल मैप्स का आविष्कार किया और आज ऑल ओवर वर्ल्ड में गूगल मैप्स से लोग रास्ता ढूंढते हैं।
तो ये साक्षात उदाहरण है आपके सामने। जब भी जीवन में दुख आए, संकट आए, घबराना मत, सकारात्मक सोच रखना, हो सकता है कि कुछ बड़ा हो आपके लिए। उस संकट, उस दुख को दूर करने की कोशिश करना, उस मुश्किल को हल करने की कोशिश करना। उस दुख, हताशा, निराशा और उदासी में अगर आप सकारात्मक सोच रखोगे ना, हो सकता है कि आपकी लाइफ के लिए कुछ बड़ा हो जाए और आप कुछ नाम कर जाओगे। तो जब भी जीवन में दुख आए, हताशा आए, निराशा आए, रोना मत, सकारात्मक सोच रखना और मुश्किल को दूर करने की कोशिश करना।